Dear friends, this is Nishant Rastogi and you are watching CNRI.
Question को देखते हैं, कह रहा है कि three methyl pent two ene on reaction with H B R peroxide. अब देखो एल्कीन की रिएक्शन आप एच बी आर peroxide के साथ कर रहे हो, कौन सा रूल लगाओगे? A M R, anti Markovnikov rule, यानी कि यहाँ पर addition anti Markovnikov rule के अकॉर्डिंग होगा। कह रहे the number of possible stereo isomer of the product is, चलिए स्टीरियो आइसोमर की बात कर रहा है, चलिए देखते हैं इसमें। तो सबसे पहले थ्री मिथाइल पेंट टू इन का स्ट्रक्चर बनाओ, तो यहाँ पर कितने होंगे, one two three four five, पाँच हैं, वन टू थ्री फोर फाइव। अब टू के बाद इन है तो यहाँ पर ये हो गया, और थ्री पे क्या है, मिथाइल है, तो थ्री पे कार्बन ये हो गया। अब आप क्या कर रहे हो, इसके साथ रिएक्शन किसके साथ कर रहे हो, एच बी आर और peroxide के साथ रिएक्शन कर रहे हो, तो रूल कौन सा फॉलो होगा, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल। तो एंटी मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग होगा, यानी कि जो निगेटिव पार्ट होगा वो उस डबल बॉन्डेड कार्बन पे लगेगा जिस पे हाइड्रोजन क्या होंगे ज़्यादा। तो आप जरा इस कार्बन की बात करो तो इस डबल बॉन्डेड कार्बन में वन टू थ्री फोर चारों बॉन्ड बने, हाइड्रोजन कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। इस कार्बन में देखो तो one two three four, sorry one two three, और यहाँ पे फोर में हाइड्रोजन लग गया, इसी पास हाइड्रोजन ज़्यादा यानी यहीं पर बी आर लगेगा। तो चलो हम बॉन्ड को तोड़ देते हैं, तोड़ दिया तो यहाँ पर हो गया मिथाइल, और यहाँ पर लग गया आपका क्या, हाइड्रोजन, और इसके बाद यहाँ पर ये हाइड्रोजन, इधर लग गया क्या बी आर, और ये बन गया क्या ये। अब जरा सोचो कि इसमें कायरल कार्बन कितने हैं, कायरलिटी कितनी है। तो कायरलिटी की अगर आप बात करोगे तो यहाँ पर एक देखिए इस कार्बन में बी आर लगा, हाइड्रोजन लगा, ये लगा और ये पूरा ग्रुप लगा, यानी ये कायरल कार्बन हो गया, ठीक है ना। इस वाले कार्बन को देखो तो इधर मिथाइल लगा, इधर इथाइल लगा, इधर हाइड्रोजन लगा, इधर ये पूरा ग्रुप लगा हुआ, यानी ये, ये वाला कायरल कार्बन हो गया। अच्छा एक चीज़ आप देखो कि मॉलिक्यूल क्या अनसिमेट्रिकल है, क्या ये मॉलिक्यूल अनसिमेट्रिकल है? हाँ है। इसको आप दो इक्वल पार्ट में डिवाइड नहीं कर सकते, तो अनसिमेट्रिकल है। तो उसके लिए जब हम न, जब भी मॉलिक्यूल कैसा होता है, अनसिमेट्रिकल होता है, तो आप जब स्टीरियो आइसोमर की बात करते हैं तो स्टीरियो आइसोमर उसके आते हैं टू की पावर एन, वेयर एन जो होता है वो नंबर ऑफ कायरल कार्बन होता है। तो एन की वैल्यू यहाँ पे कितनी है, टू है, तो ये हो जाएगा क्या टू की पावर टू, यानी आंसर क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा। तो यहाँ पर आंसर जो करेक्ट आएगा वो क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा, यानी डी आंसर जो होगा वो इसका करेक्ट हो जाएगा। आप इसके बना के भी देख सकते हो। देखो यहाँ पर क्या है, बी आर और ये, ये वाला कौन सा ग्रुप है, ये मिथाइल है और ये कैसा है, बी आर है। तो एक बार बी आर आपने मिथाइल इधर रखा, बी आर अपोजिट रखा, तो इसकी मिरर इमेज बना लो तो मिरर इमेज बन जाएगी। उसके बाद बी आर को भी इधर साइड रख दीजिए और उसकी मिरर इमेज बना लिए तो वो बन जाएगा, ठीक है ना। तो दो जो होंगे दोनों एक साइड, जब बी आर और मिथाइल होंगे उसकी मिरर इमेज, और एक कंडीशन ऐसी आएगी कि एक बी आर इधर है और मिथाइल इधर है और इसकी मिरर इमेज, ठीक है ना। तो टोटल जो होंगे वो चार जो होंगे वो यहाँ पर बन जाएंगे। आप इसको R R, R S, S R और इसी तरह से एस एस से आप देख सकते हैं, ठीक है ना।
अगला जो है वो कह रहा है कि अब metal crystallise in FCC. भाई एक मेटल है वो क्या कर रहा है, फेस सेंटर्ड क्यूब बना रहा है, एफसीसी बना रहा है। कह रहा है the edge length of the unit cell is a, the, the closest approach between the two atoms in metallic crystal will be. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है भाई, एक मेटल है और वो क्या कर रहा है, एफसीसी बना रहा है। तो अगर मेटल एफसीसी बना रहा है तो यहाँ पर सोचो कि मेटल में अगर हम डिस्टेंस की बात करते हैं तो क्या आती है, ठीक है ना। अगर मैं आपसे बात करूं डिस्टेंस की तो क्या वैल्यू आएगी, तो देखो ये मैंने एक फेस बना दिया। अब ये फेस में यहाँ पर कॉर्नर पे, ये फेस के सेंटर पे, ये यहाँ पर, तो ये बन गया मेरा आर, ठीक है ना। थोड़ा सा बड़ा होगा ये, चलो कोई दिक्कत नहीं, आपको समझ में तो आ ही रहा होगा। ये आर हो गया, फिर ये हो गया आपका क्या, ये हो गया, फिर आर, फिर आर, टू आर हो गया, फिर यहाँ पर आर, यानी कि ये और ये वैल्यू ये कितनी हो गई, ये हो गई रूट टू ए, ठीक है ना। यानी कि आपको समझ में आ रहा है कि रूट टू ए जो है ये इक्वल टू कितना आ रहा है, फोर आर आ रहा है। Root two A equal to कितना आ रहा है, फोर आर। बट वो कह रहा है कि क्लोजेस्ट अप्रोच, तो क्लोजेस्ट अप्रोच तो क्या होगा, दो, दो जो होंगे वो, आ, क्या नाम, लेटेस्ट पॉइंट जो होंगे वो आपस में टच कर रहे हैं, तो क्लोजेस्ट अप्रोच क्या हो जाएगी, टू आर, ठीक है ना, टू आर हो जाएगी। इसका मतलब इसका हाफ कर दीजिए, तो टू आर जो होगा ये इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा root two A by two, ठीक है ना। और root two A by two का मतलब क्या होगा, ए बाई रूट टू। तो जो क्लोजेस्ट अप्रोच होगी, जो जो क्लोजेस्ट अप्रोच आएगी वो आपको समझ में आ रही है कि वो ए बाई रूट टू आ जाएगी, यानी आंसर इसमें डी जो होगा वो क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भाई two reactions R one and R two have identical pre exponential factor, यानी कि इनके ए की वैल्यू जो है Activation energy में जो pre exponential factor ए है उसकी वैल्यू क्या आइडेंटिकल है। कह रहा है activation energy of R one exceed that of R two by ten kilo joule per mole. Okay, इसका मतलब वो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जो Activation energy R one की है, R1 की जो Activation energy है वो आर टू से टेन किलो जूल पर मोल जो है वो क्या है, ज़्यादा है। इसका मतलब ये हो जाएगा कि ई ए वन जो होगा ये इक्वल टू हो जाएगा E A two plus ten kilo joule, यानी कि अगर आप इसको जूल में कहें तो ई ए टू प्लस कितना हो जाएगा, टेन थाउजेंड जूल हो जाएगा। इसका मतलब ये हो जाएगा कि E A one minus E A two की वैल्यू आ जाएगी कितनी, टेन थाउजेंड जूल आ जाएगी, ठीक है ना, पर मोल। सही है, कोई दिक्कत? चलिए भाई ठीक है। कह रहा है if K one and K two are the rate constant of R one and R two respectively at three hundred kelvin then find the L N K two by K one. और आर की वैल्यू भी आपको जूल में दी गई, तो आपने पहले एनर्जी की वैल्यू जूल में बदल ली है ऑलरेडी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। फॉर्मूला आपको याद आता है कि के इक्वल टू होगा ए ई के power minus E A upon R T, ठीक है ना। यहाँ से आप दो इक्वेशन को बना सकते हैं, R one by R two, R one and R two की। तो ये आपका हो जाएगा जाके K one equal to A तो कांस्टेंट है, ऊपर आ जाएगा minus E A one upon R T, और ये के टू इक्वल टू हो जाएगा ए ई की power minus E A two upon R T, ठीक है ना।
अब <coughs> आप अगर K two by K one करेंगे और एल एन लगा देंगे तो आपको समझ में आ रहा है कि ये सॉल्व करने के बाद E A one minus E A two upon R T आ जाएगा। अब E A one upon E A two, E A one minus E A two की वैल्यू आपको दे दी गई कितनी, टेन थाउजेंड, ठीक है ना, बाई आर की value eight point three one four into T की वैल्यू थ्री हंड्रेड, और ये क्वेश्चन को आप जब सॉल्व करेंगे तो आंसर जो इसका आएगा वो फोर आ जाएगा, ठीक है ना। तो आंसर यहाँ पर करेक्ट जो होगा वो क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ठीक।